Welcome to ABC Campus. आज हम Conceptual Framework के टॉपिक में Derecognition को डिस्कस करेंगे। Derecognition की टर्म बहुत सारे स्टैंडर्ड्स में यूज़ होती है कि फॉर एग्जांपल इन्वेंट्री को हम कब डी रिकग्नाइज करते हैं, हम प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट को कब डी रिकग्नाइज करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल डिस्पोजल पे। तो Derecognition का जो पॉइंट है, कॉन्सेप्ट है, इसको Conceptual Framework के अंदर डिस्कस किया गया है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, शॉर्ट सा, कि derecognition is the removal of all or part of recognized asset or liability from an entity statement of financial position. तो देखिए, अगर आपने एक लोन पूरा पे कर दिया है तो वो पूरे का पूरा रिमूव हो जाएगा, और अगर आपने लोन का कुछ पोर्शन वापस किया है तो लोन रिड्यूस हो जाएगा। तो Derecognition फुल अमाउंट से भी हो सकती है और Derecognition पार्ट अमाउंट की भी हो सकती है। इसी तरह एक पूरा प्लांट बाज़ औक़ात हम डिस्पोज ऑफ कर देते हैं तो उसकी Derecognition हो जाती है। बाज़ औक़ात पूरा प्लांट डिस्पोज ऑफ नहीं करते, प्लांट का कोई एक कंपोनेंट या पार्ट रिप्लेस कर देते हैं। जैसे किसी गाड़ी को हमने पूरा सेल नहीं किया, गाड़ी का इंजन ख़राब हो गया था तो हमने उसका सिर्फ इंजन जो है ना वो सेल करके नया इंजन ले लिया, तो जो पुराना इंजन हमने डिस्पोज ऑफ किया उसकी Derecognition रिकॉर्ड होगी। तो Derecognition एसेट की भी हो सकती है, Derecognition लाइबिलिटी की भी हो सकती है, Derecognition फुल अमाउंट से भी हो सकती है और Derecognition पार्शियल अमाउंट से भी हो सकती है। Derecognition नॉर्मली कब होती है? वैसे तो हर स्टैंडर्ड के अंदर Derecognition का एक क्राइटेरिया गिवन होता है कि वो क्राइटेरिया जब पूरा होगा तो हम तब Derecognition को रिकॉर्ड करेंगे, लेकिन Conceptual Framework के मुताबिक Derecognition नॉर्मली तब अकर होती है जब एक आइटम एसेट या लाइबिलिटी की डेफिनेशन को मीट नहीं कर रहा होता। फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि एक चीज़ हमारा एसेट है जब हमारा उस पर कंट्रोल हो, उससे फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स आएँ और रिलायबल कॉस्ट का एस्टिमेट लग सकता हो। लेकिन अगर बाद में उस पर हमारा कंट्रोल ख़त्म हो जाए या उसके फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स ख़त्म हो जाएं तो वो अब डेफिनेशन को मीट नहीं कर रहा और हम उसको डी रिकग्नाइज कर देंगे। फॉर एग्जांपल एक एसेट अमूमन तब डी रिकग्नाइज किया जाता है जब एक एंटिटी का उस पर कंट्रोल लूज हो जाता है। फॉर एग्जांपल आपने एक प्लांट को सेल कर दिया, पहले हमारा कंट्रोल में था, अब जिसको सेल कर दिया उसके कंट्रोल में, या प्लांट डिस्ट्रॉय हो गया, तो ऐसी सिचुएशन में प्लांट से कोई इकोनॉमिक बेनिफिट्स नहीं आने, ना ही हमारा उसके कोई रिसोर्सेज पे कंट्रोल है, तो फिर हम उसको डी रिकग्नाइज कर देंगे। इसी तरह लाइबिलिटी भी हम डी रिकग्नाइज कर देते हैं जब लाइबिलिटी मज़ीद हमारी प्रेजेंट ऑब्लिगेशन ना रहे। तो कोई भी अमाउंट हमारी लाइबिलिटी तब होती है जब वो हमारी प्रेजेंट ऑब्लिगेशन हो। अगर वो no longer is a present obligation, कुछ ऑल या पार्ट ऑफ द अमाउंट, तो फिर वो हमारी लाइबिलिटी नहीं रहेगी। तो जहाँ पर भी हम कोई लाइबिलिटी पे कर देते हैं या सेटल कर देते हैं तो वो हमारी लाइबिलिटी डी रिकग्नाइज हो जाएगी। तो रिकग्निशन के साथ साथ Derecognition का ये कॉन्सेप्ट भी आपने जहन में रखना है। That's all for today. Have a good day.